सोशल मेडिया पर करीब 14 मिनट का एक वीडियो काफी तेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें एक महिला अपने बोस की जाडू से पिचाई कर रही है इस पूरी घटना के बारे में जानने के बाद लोग महिला की काफी तारीफ कर रही है क्योंकि उसने अपने और ओफिस की महिला सदस्यों के लिए आवाज उठाई चीन में इत महिला ने अपने बोस की पोछे के डंडे से जम कर धुनाई कर दा लिए इसका वीडियो सोचल मीडिया पर जब वायल हुआ तो महिला काफी संक्षेन बन गई और लोगों द्वारा काफी तारीफ हुई अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर महिला के बोस ने ऐसा क्या किया कि उसके इस कदर से पिटाई हुई जी हाँ महिला ने अपने बोस की पिटाई का पूरा वीडियो शूट किया और इस दोरान कैमेरे के सामने उस पर कई गंभीर आरोप भी लगाए साउट चाइना मौर्णिंग पोस्ट की खबर के मुताबिक चीन के सरकारी करमचारी महिला का आरोप है कि उसका बोस उसे परताडित करता था और उसे अबधर मैसेज भेजता था जैसा कि वीडियो में देखा जा सकता है कि जोव ने पहले तो टब में भरे बातरूम का पानी अपने बोस के उपर फेकती है और फिर पोचा लगाने वाले डंडे से उसके ओफिस के भीतर गुस कर जम कर धुनाई करती है इतना है नहीं बोस वैंग के सामने रखे किताबों को महिला ने जोर से उसके मुह पर फेका जैसे ही उसे पीटा जाने लगा और महिला के साथ खड़ी यूपती उसका वीडियो बनाने लगी तो वो अपना मूँ छुपाने लगा मूँ छुपाते हुए बोस ने महिला के सामने माफिय मांगते हुए कहा कि वह मजाग कर रहा था जब उसने मैसेज भेचा इस पर साथ में खड़ी महिला ने कहा कि ये मजाग कैसे हो सकता है यह तुम्हारे गंदे चरितर को दखलाता है क्या तुमने कभी अपने ओफिस के करमचारियों के बारे में सोचा है दूसरी महिला गुस्से में उसके सामने रखे कई किताबों और समानों को मेज से गिरा देती है वीडियो में देखा जा सकता है कि महिला कई अन्य लोगों को फोन करके इसकी जानकारी दे रही है और दावा कर रही है कि ये शक्स ओफिस की कई महिलाओं को प्रतारित करने का मैसेज भेजता है करीब 14 मिनट का यह वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायल हो रहा है इस पूरी घटना के बारे में जानने के बाद लोग महिला की बहुत तारिफ कर रही है क्योंकि उसने अपने और अपने ओफिस की महिला सदस्यों के लिए आवाज उठाई है कर दो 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 क झाल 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 बिना देर किये अपने सपनों का घर बोग करें